नवस्कार मैं हूं धर में इंदराब देख रहे हैं ओनाइञ निज्ञिज इंडिया जिस तरह से लगातार सरकार ठर्रा रही है किसानों के अंदोलन से और अब सरकार ने जो आखरी दोर की बात्चीत थी जारवे दोर की बात्चीत थी वो भी बात्चीत बिना किसी नतीजे के और बिना किसी तारीक के खतम कर दी लेकिन किसे ने ये नहीं सोचा होगा कि मोधी सरकार इस आंदोरन को खतम करने के लिए इस हद तक आ जाएगी इस हद तक मोधी सरकार आ जाएगी कि वहाँ पर गोली चलवाने तक की जो है वो बात हो रही है एक व्यक्ति को किसानों ने पकड़ा है इस व्यक्ति ने जिस तरह से वहाँ पर राज उगले है बाकाइदा प्रेस कोंफरेंस आदी रात में किसानों ने रिकी है और उसमें खुलासा हुआ है कि किस तरह से ये व्यक्ति और इसके साथ ही इसकी टीम मिल करके जो है वहाँ पर किस तरह से गोले चलाने वाले थे पूरे परकरन का खुलासा हुआ है लेकिन कोई इस बात का अंदाजा नहीं लगा सकता था कि जो आंदोलन अभी दो महिने से बिल्कुल शांती पिरेड धंग से चल रहा है उसमें अचानक से आईसी हर्कत भी जो है वो देखने को मिल वेकिन ऐसे हरकत हो रही है और 23 जनवरी से यानि आज से और 26 जनवरी तक एक बड़ा प्लान है और इस प्लान का खुलासा किया है इस व्यक्ति ने सबसे पहले आप इस व्यक्ति को देखे बड़ी press conference नहीं है एक घंटे से ज़्यादा की press conference रही है सबसे पहले कुछ एक main point आप देखे आपको बताएंगे कि इस व्यक्ति का किछे प्लान था, किसने पैसे दिये कहां से पैसे दिये और इसके जो साथ ही हैं वो कहां कहां पर है और कैसे ये दिल्ली को दहलाने की जो है वो साजिस रच रहे थे वो भी आपको बताएंगे लेकिन सबसे पहले एक जलकिया आप देखिए दो जगर हत्यार दिया है एक माखन भूख के पास और दूसरा हो गली में हमारा प्लान यह था कि जो से होगी जैसे 26 तारिक को बढ़ने के कोशिस करेंगे तो पहले जो पहले जो लाइन होगी उसमें क्या होगा जैसे जो गन चलाएगा जो सबसे पहले दिल्ली पुलिस इनको को रोकने की कोशिस करेंगे जो गन चलाएगा सर वह यह होगा कि वह यह होगा कि पहले हम शूट करेंगे पहले रोकने की कोशिस करेंगे अगर यह बाइचास नहीं रुखते तो इन पर शूट होने का ओडर है अगर दूसरी चीज अगर तब भी नहीं रुखते हैं गुट अंश्क्राइब को ये लगेगा कि दिली में दिल खिसान लोगों ने ये चलाए हैं इसमें उटदिये जो 26 तारिक को जो रेली होगी उसमें से आधी जो 26 तारिक को इसमें श्टेंज पे चार लोग और चार लोग मपेर, उनको शूत करने का प्रह рук और जो हमेशे काता है, वो परदीब शिंग है matter दिल्ली के सिंगु बोडर पर किसानों ने इस व्यक्ति को पकड़ा है और इस व्यक्ति के साथ में चार लोग और भी बताए जा रहे थे लेकिन इस व्यक्ति को पकड़ा है और पकड़ा कैसे है? दरसल इन लोगों का प्लान था कि ये लोग जो है वहाँ पर सिंगु बोडर पर जा करके लड़की को छेड़ने का काम करेंगे और लड़की को जैसे ही छेड़ेंगे तो उसके बाद में सिखों के सेंटिमेंट जो है वो हर्ट हो जाएंगे और सिख भावनाओं में भड़क करके जो है वो अपने हतियार निकाल लेंगे जो भी बंदू, भाला, तलवार जो उनके पास में है वो हतियार वो निकाल लेंगे और इनको पता चल जाएगा कि किसानों के पास में कौन-कौन से हतियार है ये इन लोगों का प्लान था इस प्लान के तहट जो ये लोग जो है वो काम कर रहे थे 19 जन्वारी से ये लड़का लगातार सिंगू बोडर पर रह रहा था इस लड़के ने खुद से सारी बाते बताई है 19 जन्वारी से लगातार ये सिंगू बोडर पर रह रहा था और वहाँ पर रेकी करने का काम कर रहा था इसका काम ये था कि सबसे पहले ये बताए कि किसानों के पास में ट्रेक्टर ट्रोली के अंदर कौन-कौन से हत्यार है क्योंकि गोधी मीडिया लगाता है बार-बार ये कह रही है कि खालिस्तानी है जो बड़ी संख्या में दिल्ली को दहलाने के लिए मोधी को सत्ता से हटाने के लिए आये हैं और इनके पास में हथियारों का जखीरा है ये बात बार बार गोधी मीडे की तरफ से कही जा रही है और इसलिए ये सक्स जो है वहाँ पर रेकी करने के लिए गया था इसने पहले जो है वहाँ पर लड़की छेड़ने का प्रियास किया और फिर वहाँ पर भड़काने का प्रियास किया लेकिन किसानों ने इसे पकड़ लिया किसानों ने इसे पकड़ लिया पकड़ करके किसान जो है वह अपने टेंट के अंदर लेकर के आये और फिर से पूछताच की और उसके बाद में किसानों ने ये प्रेस कॉन्फरेंस की और प्रेस कॉन्फरेंस में ये पूरा खुलासा हुआ है लेकिन आप हैरान रह जाएंगे कि इस वक्ति को मदद पहुंचाने वाला इस वक्ति को सिंगू बोर्डर पर पहुंचाने वाला कोई और नहीं था बलकि सोनिपत के राई के S.H. परदीब सिंग इस व्यक्ति ने खुद से बताया है कि हमें राई के S.H. परदीब सिंग ने हमें पैसे दिये और पैसे दे करके हमें यहां पर भेजा हमारे 10 लोगों की टीम है 10 लोगों की टीम में से कुछ लोग जो है वो किसानों के तरफ सामिल हो जाएंगे, किसानों के जथे में सामिल हो जाएंगे और उसके बाद में किसान जब 26 जनवरी की प्रेड के लिए आगे बढ़ेंगे तो वो किसानों में सामिल हो करके और किसानों की तरफ से पुलिस की तरफ फाइरिंग करेंगे पुलिस की तरफ जो है वो गोली बारी करेंगे और इससे पुलिस जो है वो फाइर करने के लिए मजबूर हो जाएगी और पुलिस फिर फाइर करेंगी किसानों के उपर तो इसमें क्या होगा हजारों की संख्या में किसान मारे जाएंग दूसरा कुछ लोग जो है इनके वो स्नाईपर के रूप में जो है स्नाईपर वो होते जो दूर से मालनी जे किसी बिल्डिंग से मालनी जे कहीं पर 200-300 मीटर दूर से जो है वो शूट करेंगे चार किसानों की फोटो जो है इसके मुबाईल फोन में मिले है और चार किसानों को मोत के घाट उतारने का इन लोगों का प्लान था और तीसरा बड़ा काम ये था कि इन लोगों के ग्रहों में दो लड़किया थी जिनका नाम बताये गए है पूजा और सुनीता दो लड़किया थी और उन लड़कियों का काम ये था कि वो लोगों को ये एक एकर के भड़काए कि फला आदमी ने मुझे छेड़ दिया है मेरे साथ असली लड़कत की है उसके बाद में सिख जो है वो ओटमेटिक भड़क जाए और उसके बाद में फिर पूरा जो है दंगे का रूप ले ले और उसके बाद में आसान हो जाए सरकार के लिए वहाँ पर बल प्रियोग जो है करके और इनको वहाँ से ख़देड़ा जाए ये बाते इसनों ने वो बताई थी पहले भी ये लड़का जो है और इसकी टीम के जो साथी है वो हर्याना के अंदर जो जाट अंदोलन हुआ था उस जाट अंदोलन में भी हिंसा फैलाने का काम ये लोग कर चुके हैं और पुलिस की वर्दी पहन करके इन लोगों ने ये काम किया था लेकिन आप सोचीं कि किस तरह से जो है वो एक बड़ा प्लान जो है वो बनाया जा रहा है कैसे कैसे लोगों को जो है वहांपर भीजा जा रहा है और इसलिए कई सारे प्रोटेस्ट में हमने देखा होगा कि ये वीडियो जो है वो भाइरल होता है कि पुलिस वाले वो बगेर nameplate के वहाँ पर कारवाई करते वे नजर आते हैं तो क्या वो ऐसे ही लोग हैं जिनके उपर आरोप ये लगता है कि वो BJP RSS के लोग है जो पुलिस की वर्दी में वहाँ पर प्रतसन कारियों को चाहे वो CNRC की बात हो चाहे वो अलग-अलग प्रोटेस्ट की बात हो इसी तरह से बगेर नेम प्लेट के जो है वो वहाँ पर नजर आते हैं सवाल यही है कि 26 जनवरी के लिए अब ये खेल जो है वो पूरी तरह से खुल चुका है और पूरी तरह से सुरू हो चुका है लेकिन सवाल यह है कि सरकार जो है इसी तरह से जिस तरह से लड़का बता रहा है इसी तरह से इस आंदोलन को खतम करने की तयारी कर रही है कि सरकार इतनी थर्दा गई है कि उनको सरकार को जो है ऐसे से लोगों का इस्तमाल करना पड़ रहा है, लेकिन सबसे बड़ा सवाल ये है कि जिस तरह से किसानों ने इसको पकड़ करके पुलिस के हवाले किया है बगैर किसी मारपीट के और शांती से इसके पहले सबसे पहले जो है इसकी press conference सारी बाते जो है वो पतरकारों के सामने रखवा करके तब इसको पुलिस के हवाले किया है अगर इसको सीधे पुलिस के हवाले कर देते तो सारी बाते जो हमने आपको बताई है ये नहीं पता चल पाती इसलिए किसानों ने एक समझदारी का काम यह जरूर किया है कि पुलिस को बाद में जो है वो जानकारी दी है लेकिन पहले इससे पतरकारों से सामने ला करके सारी बाते जो है उनका परदा फास करती है और उसके बाद में पुलिस को जानकारी दी और इसको पुलिस के हवाले क कर दिया गया है सवाल यही कि ऐसे कितने और लोग हैं किसानों को भी अलर्ट हो जाना चाहिए ना जाने ये तो एक-दस लोगों की टीम बताई जा रही है ऐसे और भी लोग हो सकते है बहराल जिस तरह जिस लड़के को सच पहुंच सके कि किस तरह से किसानों के साथ में एक बड़ी साधिस जो है वो रची जा रही है धन्यवाद इस खबर को अभी लाइक करें शेर करें अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटी जरूर दबाएं